हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Sanmay Prakash और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल Sarkari Job News. ये 29 November 2019 के बहुत इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स क्वेश्चन है। और हाँ, अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करिएगा, साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलना। तो पहला क्वेश्चन है, उद्धव ठाकरे महाराष्ट्र के इक्यानवें मुख्यमंत्री बने? इसका आंसर होगा अठारहवें। ओके, देखिए इस पर काफ़ी कन्फ्यूजन भी था और कई न्यूज़ वेबसाइट्स ने गलत इन्फॉर्मेशन दी है, तो आप ध्यान रखना ये अठारहवें मुख्यमंत्री हैं महाराष्ट्र के हिंदू के अनुसार। ओके, मेरे बगल में देख रहे हो आप। राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने कल ही यानी 28 नवंबर को Shivsena के चीफ उद्धव ठाकरे को अठारहवें सीएम के रूप में जो पद और गोपनीयता की शपथ होती है वो दिलाई। कहाँ पर आयोजन हुआ था ये? तो मुंबई के shivaji park में। और ये गठबंधन है किन पार्टियों का, सबको पता होगा, Shivsena, एनसीपी और कांग्रेस। और इस गठबंधन का नाम क्या है, ये इंपॉर्टेंट बात है। दो दिन पहले भी मैंने जो वीडियो में बताया था आप लोगों को, इस गठबंधन का नाम है महाविकास अघाड़ी। ओके, महाविकास अघाड़ी। तो उद्धव ठाकरे के बारे में शॉर्ट में कुछ जान लेते हैं। उनका जन्म हुआ था 27 जुलाई 1960 को महाराष्ट्र में ही। Shivsena के संस्थापक बाल ठाकरे के बेटे हैं। आ, साल 2012 में बाल ठाकरे के निधन के बाद Shivsena के अध्यक्ष बने थे उद्धव ठाकरे। और जून 2006 से 18 नवंबर 2019 तक वो सामना जो मुखपत्र है, न्यूज़ पेपर है Shivsena का, उसके एडिटर इन चीफ भी रहे। और अब 28 नवंबर को वो चीफ मिनिस्टर महाराष्ट्र के बन गए। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के किन नेताओं ने 28 नवंबर को कैबिनेट मंत्री पद की शपथ ली? तो मैंने यहाँ डेट इसलिए दिया है क्योंकि मंत्रिमंडल का विस्तार होना है। तो अभी छः लोगों ने शपथ ली है, उसका आंसर आप देख रहे हो सामने। ओके, तो कौन-कौन से हैं? एकनाथ शिंदे जो कि Shivsena विधायक दल के नेता हैं, दूसरे हैं सुभाष देसाई, वो Shivsena विधायक हैं, तीसरे हैं जयंत पाटिल, वो एनसीपी के विधायक दल के नेता हैं, चौथे हैं छगन भुजबल जो एनसीपी विधायक हैं, पांचवें हैं बाला साहेब थोराट, वो कांग्रेस विधायक हैं, और छठे हैं नितिन राउत, वो कांग्रेस विधायक हैं। ओके, तो छह लोगों को शपथ दिलाई गई है कैबिनेट मंत्री की। आ, तीनों पार्टियों को, कांग्रेस, एनसीपी और Shivsena कोटे से दो-दो मंत्रियों ने शपथ ली है। तो आने वाले दिनों में मंत्रिमंडल का विस्तार होना है, तो मंत्री, मंत्रियों की जो संख्या है वो बढ़ जाएगी। ओके, तो आप ध्यान रखना, जिस दिन शपथ हुआ था मुख्यमंत्री का, उस दिन इन छह लोगों ने शपथ ली कैबिनेट मंत्री के रूप में। अगला क्वेश्चन है, महाराष्ट्र सरकार की कैबिनेट ने रायगढ़ किले के संरक्षण और संवर्धन के लिए 20 करोड़ का बजट पास किया है। तो ये किला किस शासक की राजधानी रह चुकी है?
देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एक, महाराष्ट्र की कैबिनेट की का ये पहला फैसला है। ओके, इसका आंसर होगा शिवाजी महाराज। ओके, उद्धव ठाकरे ने ये कहा है कि सौभाग्य उनका कि कैबिनेट की पहली बैठक में छत्रपति शिवाजी महाराज की राजधानी रायगढ़ किले के संवर्धन संरक्षण का फैसला उन्होंने लिया। देखिए इस प्रोजेक्ट, ये प्रोजेक्ट पहले से चल रहा था, 20 करोड़ रुपए खर्च हो चुके थे और अब 20 करोड़ का फिर से बजट पास किया गया है, कुछ और काम बचे थे उसके लिए। चलिए अब अगला जो आर्थिक जगत से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ओके आप ध्यान रखना, क्वेश्चन होगा 10 लाख करोड़ बाजार पूंजीकरण यानी मार्केट कैपिटलाइजेशन वाली देश की पहली कंपनी का नाम बताएं। ये हो सकता है क्वेश्चन आ जाए एग्जामिनेशंस में। इसका आंसर होगा रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। ओके, देखिए शेयर बाजार में रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड यानी आरआईएल के अच्छे प्रदर्शन की वजह से 28 नवंबर को बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज यानी बीएसई में रिलायंस का जो बाजार पूंजीकरण है, मार्केट कैपिटलाइजेशन है, वो 10 लाख करोड़ से ज़्यादा का हो गया। आपको बता दूं कि पिछले महीने ही यानी अक्टूबर 2019 में रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने 9 लाख करोड़ का बाजार पूंजीकरण का जो आंकड़ा था वो पार किया था। और एक और इन्फॉर्मेशन दे दूं कि दुनिया की छठी बड़ी पेट्रोकेमिकल कंपनी है रिलायंस इंडस्ट्रीज़। और कंपनियों का जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है वो आप देख रहे होगे, आ, मैंने यहाँ पर चार्ट में दिया है। तो सबसे ऊपर रिलायंस इंडस्ट्रीज़ है, इसके बाद टीसीएस है, आप देख रहे हो कितना मार्केट कैपिटलाइजेशन है। इसके बाद एचडीएफसी बैंक है, फिर एचयूएल है, उसके बाद एचडीएफसी है, फिर आईसीआईसीआई बैंक है, उसके बाद कोटक बैंक है, इसके बाद एसबीआई है, फिर आईटीसी, फिर इन्फोसिस है। तो ये टॉप 10 जो कंपनियां हैं जिनका मार्केट जो पूंजी है वो आ, सबसे हाईएस्ट है, तो इनकी लिस्ट थी, ध्यान रखना। हालांकि ये जो लिस्ट है ना ये ऊपर नीचे होती रहती है, तो जो मैंने क्वेश्चन बनाया ना वो इम्पोर्टेंट है कि 10 लाख करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन पार करने वाली पहली कंपनी कौन है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। और हाँ दोस्तों, इसका PDF भी आप डाउनलोड कर सकते हो। इस वीडियो के खत्म होने से ठीक पहले मेरे बगल में डाउनलोड का लिंक आ जाएगा PDF का, तो वहाँ से आप पूरा नोट्स भी डाउनलोड कर सकते हो, आप पीपीटी भी डाउनलोड कर सकते हो और जो MCQ है वो भी डाउनलोड कर सकते हो, बहुत आपके काम का है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, किस देश के राष्ट्रपति सत्ता संभालने के बाद पहली आधिकारिक विदेश यात्रा के तहत 28 नवंबर 2019 को भारत पहुंचे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पड़ोसी देश है, आंसर इसका श्रीलंका के गोटाबाया राजपक्षे। ओके, अभी हाल ही में वो राष्ट्रपति बने श्रीलंका के, और भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के निमंत्रण पर वो 3 दिवसीय यात्रा पर इंडिया पहुंचे हैं और एयरपोर्ट पर केंद्रीय मंत्री वीके सिंह ने उनको उनका स्वागत किया। ओके, और मैं बता दूं आपको, मैंने पहले भी जब राजपक्षे के बारे में बताया था करंट अफेयर्स में, उसमें इंफॉर्मेशन दी थी मैंने।
कि उनको चीन का करीबी माना जाता है राजपक्षे का, और ऐसे में उनके चुनाव जीतने के बाद भारत के लिए कुछ चिंता बढ़ी थी। और श्रीलंका के चुनाव परिणाम के दो दिन बाद ही भारतीय विदेश मंत्री एस जयशंकर ने दो दिवसीय यात्रा की और राजपक्षे से सबसे पहले मुलाकात की। मतलब अगर किसी विदेश मंत्री ने राजपक्षे से मुलाकात की थी तो इंडिया के। और चीन के करीबी होने के बावजूद राजपक्षे ने अपनी पहली जो विदेश यात्रा है उसके लिए भारत को चुना और इसको भारतीय विदेश नीति की एक अच्छी कामयाबी माना जा रहा है उनको अपने साथ लाने के लिए। दोस्तों पसंद आ रहा हो लाइक बटन जरूर दबाइएगा, दोस्तों को शेयर करना मत भूलना। ओके, आपके लिए बड़े मेहनत से ये बनता है करंट अफेयर्स, बहुत टाइम लगता है इसमें। अगला क्वेश्चन लेते हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने पंद्रहवें वित्त आयोग का कार्यकाल एक साल बढ़ाकर कितनी तारीख तक का कर दिया है? इसका आंसर होगा 30 अक्टूबर 2020 तक। ओके, तो इस अवधि तक ये पंद्रहवें वित्त आयोग वो अस्तित्व में रहेगा। उसके बाद सोलहवां वित्त आयोग जो है वो पावर में आ जाएगा, एक्टिंग हो जाएगा। और इस पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन है? एन के सिंह, और इसके चार सदस्य होते हैं। ओके, और देखिए कार्यकाल का विस्तार दिया गया है ताकि वित्त वर्ष 2021-22 से 2025-26 तक का जो अंतरिम रिपोर्ट है वो आ सके। ठीक है, तो वित्त आयोग क्या है? एक संवैधानिक संस्था है। गठन संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत किया गया था और वित्त आयोग जो है केंद्र से राज्यों को मिलने वाले अनुदान के नियम तय करता है। ओके, वित्त आयोग का क्या काम है? तो केंद्र से राज्यों को जो मिलने वाला अनुदान है उसके नियम तय करता है और राज्यों और केंद्र सरकार के बीच में जो कर राजस्व वितरण है, मतलब टैक्स और रेवेन्यू का जो वितरण है उसकी अनुशंसा करता है कि कितना दिया जाना चाहिए। और वित्त आयोग का गठन पाँच साल के लिए किया जाता है और इसमें पाँच सदस्य शामिल होते हैं, एक अध्यक्ष और चार सदस्य होते हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। भ्रष्टाचार से संबंधित शिकायतों के लिए किस राज्य सरकार ने हेल्पलाइन नंबर 14400 जारी किए? इसका आंसर होगा आंध्र प्रदेश। वहां के मुख्यमंत्री कौन है? वाई एस जगन मोहन रेड्डी। तो उन्होंने ये हेल्पलाइन नंबर जारी किया है और इसके तहत इस नंबर से पब्लिक जो है वो सरकारी विभागों में जो भ्रष्टाचार है उसकी शिकायत कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन लेते हैं। सुधीर धर का निधन 26 नवंबर को हुआ, तो वो किस क्षेत्र से जुड़े हुए थे? इसका आंसर होगा कार्टून। वो बहुत जाने माने कार्टूनिस्ट थे, उनका निधन 26 नवंबर को हुआ है। अगला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। प्रस्तावित एतालिन हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट किस राज्य से संबंधित है? अभी हाल ही में बहुत चर्चा में आया है।
इसका आंसर होगा अरुणाचल प्रदेश। देखिए, केंद्र सरकार ने इस हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के जैव विविधता अध्ययन यानी बायोडाइवर्सिटी रिसर्च करने की सिफारिश की है। देखिए, ये जो प्रोजेक्ट है वो तीन हज़ार संतानवे मेगावाट क्षमता वाला है, बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है और आशंका है कि इस प्रोजेक्ट के होने से, परियोजना के होने से दो लाख अस्सी हज़ार पेड़ नष्ट हो जाएंगे और छः स्तनधारी जीवों की प्रजातियां जो हैं लुप्त हो सकती हैं। तो इसलिए एक बार बायोडाइवर्सिटी अध्ययन रिसर्च करने का सरकार ने फैसला किया है। तो अरुणाचल प्रदेश की बात हो रही है, राजधानी है ईटानगर, मुख्यमंत्री कौन है? पेमा खांडू और राज्यपाल बी डी मिश्रा। अगला क्वेश्चन लेते हैं, ये भी ये आर्थिक से रिलेटेड है। चिट फंड संशोधन विधेयक 2019 को संसद से मंजूरी मिल गई, तो इसमें इनमें से क्या प्रावधान है? तो इसका आंसर है उपरोक्त सभी। देखिए, फोरमैन का जो कमीशन है वो पाँच परसेंट से बढ़ाकर सात परसेंट कर दिया गया है। व्यक्ति के रूप में चिट की जो मौद्रिक सीमा है, ओके, तो वो तीन लाख कर दी गई है, पहले एक लाख थी। मौद्रिक सीमा का मतलब कि कितना पैसा वो रख सकते हैं, जमा कर सकते हैं। और अगर कोई फर्म है तो उसके लिए मौद्रिक सीमा अठारह लाख कर दी गई है। अब फोरमैन का मतलब क्या होता है? फोरमैन का मतलब है वो व्यक्ति जो चिट चलाता है, मतलब चिट का जो मैनेजर है। चिट फंड किसको कहते हैं? आ, छोटा सा ग्रुप जो कि ग्रुप में बैठकर और वो पैसे इन्वेस्ट करता है, जमा करता है और एक हिस्से में इंटरेस्ट उसका कुछ देता है और उस पैसे को लोन के रूप में भी देता है वो एक दूसरे को, ठीक है। और तो ये सब चीज़ें हुई है और माना जाता है कि जो चिट फंड जो है वो सालों से छोटे कारोबारियों और गरीब वर्ग के लोगों के लिए निवेश का स्रोत रहा है। लेकिन कुछ लोगों का ये भी कहना है कि इसमें अनियमितता होती है, पैसे जो हैं वो गायब कर लिए जाते हैं, जमा पैसे मिल नहीं पाते हैं, तो इसकी चिंता होती है। उसी के बाद सरकार ने एक परामर्श समूह बनाया था और उसके बाद ये जो उन्नीस सौ बिरासी का मूल कानून है, चिट फंड कानून विनियम, तो उसके उपबंध को जोड़ा गया है। अगला क्वेश्चन लेते हैं, वाहन क्षेत्र में ऑनलाइन काम करने वाली कंपनी कार देखो ने किस विदेशी कंपनी का अधिग्रहण किया है अभी हाल ही में? आंसर होगा कार मूडी। ओके, फिलीपीन की ऑनलाइन कंपनी है कार मूडी, उसी को, ये कार विज्ञापन कंपनी है, तो उसी को, उसी का अधिग्रहण किया है। ओके, और कार देखो जो है इससे पहले इंडोनेशिया के बाजार में भी मौजूद है और इंडिया में तो है ही। और आखिरी क्वेश्चन लेते हैं आज का, मालदीव के किस पूर्व राष्ट्रपति को भ्रष्टाचार के मामले में पाँच साल जेल की सजा हुई है?
इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी हैं, इसलिए ये क्वेश्चन मैंने डाला है। इसका आंसर होगा अब्दुल्ला यामीन गयूम। ओके, इससे पहले वो राष्ट्रपति थे, उन्होंने वहाँ पर आपातकाल भी लगाया था एक समय में। तो 28 नवंबर को यानी कल ही अदालत ने ये फैसला सुनाया है और पाँच साल के कार्यकाल के दौरान उन्होंने राजनीतिक और आर्थिक समर्थन के लिए वो काफ़ी कुछ चीन पर निर्भर थे। चीन के कहने पर ही हर कदम उठाया करते थे। भारत पर काफ़ी उसने भारतीय जो राजनयिक है उन पर काफ़ी प्रतिबंध लगा, भी लगा दिया था और उन्होंने अपने कार्यकाल में विरोधियों को जेल में रखा था, पूर्व राष्ट्रपतियों को भी जो है निर्वासन के लिए मजबूर कर दिया था और 2018 में उनको चुनाव में बहुत हार का सामना करना पड़ा था। तो वहाँ के राष्ट्रपति अभी कौन है? तो इब्राहिम मोहम्मद सोहेल। ओके, कैसा लगा करंट अफेयर्स जरूर बताइएगा। और हाँ, मैं आपको बता दूं कि 2018 और 2019 के जो इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हैं उसका PDF अवेलेबल है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर सकते हो, ले सकते हो। ओके, और एक और इन्फॉर्मेशन मैंने कल भी बताया था कि 2019 के जनवरी से लेकर अब तक के यानी अब 4 दिसंबर तक के जो भी करंट अफेयर्स होंगे उसका वीडियो लेकर आ रहे हैं हम 4 दिसंबर को सुबह 11 बजे। तो आप ज़रूर देखना, मैराथन एक क्लास होगी लाइव और उसमें तमाम MCQ question जो हैं वो हम डिस्कस करेंगे। ओके, और हाँ, अभी जो आप देख रहे हो आज का करंट अफेयर्स यानी 29 November 2019 का करंट अफेयर्स, उसका PDF मेरे बगल में अवेलेबल हो गया है, तो अभी आप इस पर क्लिक कीजिए और डाउनलोड कर लीजिए, वरना ये लिंक गायब हो जाएगा। और दोस्तों, अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करिएगा, साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलना। कल मॉर्निंग को मिलते हैं, बाय।